Heating effect of electric current. जब भी किसी वायर में करंट बहता है, करंट फ्लो करता है, तो दो चीज़ें होती है। एक, वो वायर गर्म हो जाती है एंड दूसरा, उस वायर के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड एस्टेब्लिश हो जाता है। ये बात को ध्यान रखिए, जब भी किसी वायर में करंट फ्लो कर रहा होता है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रहा होता है, तब दो चीज़ें होती है। एक, वो वायर गर्म होने लगती है, हीटिंग इफेक्ट शुरू होने लगता है, एंड दूसरा, उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड इस्टेब्लिश हो जाती है, मैग्नेटिक फील्ड इस्टेब्लिश हो जाती है। अब मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, क्या होगा, वो आगे आने वाला चैप्टर है, नेक्स्ट चैप्टर है आपका, राइट। और अभी इस वाले चैप्टर में हमने देख, हमको देखना है कि वायर में अगर करंट जा रहा हो तो जो हीट प्रोड्यूस हो रही है वो कितनी होती है। So we are talking about heating effect of electric current. अब जरा इस चीज को समझो, ये एक वायर है, वायर में करंट फ्लो कर रहा है। भाई क्यों करंट फ्लो कर रहा है? वायर में इसलिए करंट फ्लो कर रहा है क्योंकि किसी ने इलेक्ट्रॉन को धक्का दिया, किसी ने इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराया, किसी ने एनर्जी दी और उससे इलेक्ट्रॉन फ्लो होना शुरू हो गए। तो बताओ कौन रहा होगा वो? ऑब्वियसली वो रहा होगा एक बैटरी, क्योंकि बिना बैटरी के तो करंट फ्लो हो ही नहीं सकता। This is the plus terminal and this is the minus terminal. तो बैटरी क्या करती है? बैटरी चार्जेस को फ्लो कराती है, है ना। अच्छा, इलेक्ट्रॉन के फ्लो करने का डायरेक्शन क्या है? माइनस से प्लस, और करंट के फ्लो करने का डायरेक्शन प्लस से माइनस। ये ध्यान रखिएगा, करंट हमेशा प्लस से माइनस की तरफ जाता है। और अगर इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा? माइनस से प्लस की तरफ। Electron will move from minus to plus. Alright, और हम जितनी भी बातें करते हैं फिजिक्स में वो सिर्फ पॉजिटिव चार्जेस के टर्म्स में बात करते हैं या करंट के डायरेक्शन के वे में बात करते हैं। इलेक्ट्रॉन को बहुत ही कम कंसिडर ऐसा किया जाता है। ओके, अच्छा, तो अब क्या होता है कि आपने एक बैटरी लगाई कंडक्टर में एंड बैटरी क्या कर रही है? बैटरी चार्जेस को फ्लो करा रही है एक जगह से दूसरी जगह पर, और ऐसे में बैटरी को कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो बैटरी जो वर्क करेगी वो कितना होगा? तो आप ये बात जानते हैं कि जो पोटेंशियल होता है वो W by Q के बराबर होता है, where Q is the work, sorry, W is the work, Q is the charge and V is the potential difference, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस कौन प्रोड्यूस करता है? Battery. V equal to W by Q. तो क्या मैं यहां से W equal to V into Q लिख सकता हूं? This is my expression number one, this is my expression number one कि वर्क डन कितना होगा, जितना पोटेंशियल होगा और जितना चार्ज होगा। बैटरी कितना चार्जेस फ्लो करवा रही है एंड कितना पोटेंशियल दे रही है, उसी के अकॉर्डिंगली वर्क होगा। अगर पोटेंशियल ज़्यादा होगा, अगर V का वैल्यू ज़्यादा होगा, इसका मतलब बैटरी ज़्यादा काम करके देगी, है ना। और अगर Q की वैल्यू ज़्यादा होगी, करंट ज़्यादा होगा, चार्जेस ज़्यादा फ्लो करेंगे तो भी वर्क डन ज़्यादा होगा। So W equals to V Q. एक और बात आप जानते हैं कि Q equals to I into T होता है। Q equal to I into T कैसे पता? भाई देखो, हमने एक चीज़ पढ़ा है कि जो करंट होता है I equal to Q by T होता है, है ना। Current is charge upon time. इसका मतलब चार्ज क्या हो जाएगा? चार्ज हो जाएगा I into T, charge हो जाएगा I into T. This is my expression number two. अब मैं क्या करता हूं, सब्स्टिट्यूट करता हूं, सब्स्टिट्यूटिंग, सब्स्टिट्यूटिंग इक्वेशन 2 इन 1, Substituting equation two in one, तो देखो क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा W equal to V, Q की जगह पर क्या आ जाएगा I into T, I into T। इसका मतलब W equal to V I T, है ना। और ये जो W है यही क्या होगा, हीट का काम करेगा, यही वर्क डन हीट में कन्वर्ट होएगा, ये जो वर्क डन है यही हीट में कन्वर्ट होगा। सो बेसिकली जो मैं बोलता हूँ हीट, हीट को मैं H से रिप्रेजेंट करूंगा, हीट H इक्वल टू क्या हो जाएगा, V into I into T। This is the formula for heat developed in a conductor. ये किसका फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है heat developed in a conductor, जब उसमें करंट फ्लो कर रहा होगा। अब आप इस चीज को समझो, अगर पोटेंशियल ज्यादा होगा, बैटरी ज्यादा पावरफुल होगी तो ज्यादा हीट जनरेट करेगी, कम पावरफुल होगी तो कम जनरेट करके देगी, है ना। करंट, करंट जितना ज्यादा होगा हीट उतना ही ज्यादा होगा, करंट जितना ज्यादा हीट उतना ही ज्यादा। और तीसरा टाइम, जितने देर तक आप कनेक्शन लगाए रखो उतना ही ज्यादा हीट डेवलप होगा। अगर पानी को ज्यादा गर्म करना चाहते हो तो हीटर को ज्यादा देर तक ऑन रखो तो ज्यादा पानी गर्म होगा, right. So heat equal to V I T, so this is the formula, heat equal to V I T. अब इसी फॉर्मूले को आप अलग-अलग तरीके से चेंज कर सकते हो। कैसे चेंज कर सकते हो? चेंज हम ये कर सकते हैं कि हमने पढ़ा है कि I equals to, I equals to V by R लिख सकते हैं, तो यही फॉर्मूला क्या बन के तैयार हो जाएगा हीट का। So H equal to V, तो V हो गया, I की जगह पर V by R कर देते हैं into T। So the formula will become H equal to V square by R into T। तो हमारे लिए हीट का फॉर्मूला ये भी बन जाता है, है ना। उसी तरीके से जैसे मैंने यहाँ पर I को सब्स्टिट्यूट किया, मैं चाहूँ तो V को भी सब्स्टिट्यूट कर सकता था। सो V इक्वल टू क्या बन जाता, सो V इक्वल टू बन जाता I R। तो अब ये जो फॉर्मूला है हीट का, H इक्वल्स टू, ये जो है H इक्वल टू V की जगह पर मैं लिख दूंगा I R, है ना, और ये जो I है, I तो है ही, और ये T का T। सो हीट का एक और फॉर्मूला बन के तैयार हो जाता है I square R T। तो बैटरी ने जितना भी वर्क किया वो किस में कन्वर्ट हो गया, हीट में। वो कितने, वो किस में कन्वर्ट हो गया, हीट में। एक बार फिर से समझिए डेरिवेशन क्या हुआ। आपने पढ़ा है कि बैटरी क्या करती है, पोटेंशियल डेवलप करती है और जिसकी वजह से वर्क डन हो जाता है, right. So V equal to W by Q, so W equal to V Q हो गया, है ना। उसके बाद I equal to Q by T होता है, current is charge by time होता है, तो चार्ज क्या होगा, I into T, तो चार्ज से रिप्लेस कर दिया। So W equal to V और Q की जगह पर आ जाएगा I T, so work done equal to V I T। यही वर्क डन हीट में कन्वर्ट होता है। बैटरी ने ये जो वर्क किया यही हीट में कन्वर्ट होता है, इसलिए मैंने इस W को हटाया और उसकी जगह पर क्या लिख दिया, हीट लिख दिया। So heat H equal to V I T। अब क्या होगा, I की जगह पर V by R आ जाएगा, so V into V by R into T, that means heat equal to V square by R into T। और तीसरा, अगर मैं V को रिप्लेस कर दूं I R से तो ये बन जाता है H equal to I square R T। तो मेरे सामने तीन फॉर्मूले अवेलेबल हैं। अब क्वेश्चन जिस फॉर्म में होगा मुझे वही फॉर्मूला अप्लाई करना होगा। इसको हम लोग जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग भी बोलते हैं। ये जो है formula H equal to I square R T, इसको बोला जाता है Joule's law of heating. This is also known as Joule's law of heating. Joule's law of heating. ये क्या बोलता है लॉ? ये लॉ बोलता है कि heat is directly proportional to the current. दिख रहा है? दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है, है ना। अच्छा, करंट भी क्या? करंट का स्क्वायर। दूसरा, heat is directly proportional to the resistance, सही बात है। और heat is directly proportional to the time. तो जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, जितना ज़्यादा टाइम होगा और जितना ज़्यादा करंट होगा, उतना ही ज़्यादा आपको हीट देखने मिलेगा, उतना ही ज़्यादा आपको हीट देखने मिलेगा। अच्छा, एक चीज़ आप समझिए, जिस वायर का रेजिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा वहाँ पर आपको हीटिंग इफेक्ट उतना ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर वायर बहुत अच्छा कंडक्टर है तो हीटिंग इफेक्ट कम देखने मिलेगा, और अगर वायर का रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो फिर हीटिंग इफेक्ट आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब हीट का यूनिट क्या होगा? What is the unit of heat? तो हीट बोलो, वर्क बोलो, एनर्जी बोलो, कोई भी बोलो, तो यूनिट होता है इसका जूल्स। ठीक है, क्या होता है इसका unit? Joules, J O U L E S. या फिर आप इसको ये भी बोल सकते हो K G metre square per second square. अब इतना लंबा चौड़ा कौन लिखेगा K G metre square per second square, तो इसीलिए हम सिंपली क्या कर देते हैं, इसको जूल्स लिख देते हैं। तो याद रखना, कोई एनर्जी बोले, कोई एनर्जी बोले, किसी भी टाइप की एनर्जी हो, मैकेनिकल एनर्जी हो, काइनेटिक एनर्जी हो, कोई सी भी टाइप की एनर्जी शब्द लिखा है ना, तो समझ लो जो एनर्जी की यूनिट होगी वही वर्क डन की भी होगी, जो एनर्जी की यूनिट होगी वही वर्क डन की भी होगी, है ना। और कंबाइंडली इनकी यूनिट क्या होगी? जूल्स, करेक्ट। अब एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं इसके ऊपर, सो that concept अच्छे से क्लियर हो जाए। तो क्वेश्चन है यहाँ पर, an electric heater, an electric heater, an electric heater of resistance, an electric heater of resistance 500 ohm is connected, is connected through a main supply, through a main supply for 30 minutes, for 30 minutes, full stop. If 5 ampere current, if 5 ampere current flows through the filament, flows through the filament of the heater, full stop, calculate the heat energy, produced in the heater, produced in the heater. तो ये सवाल है आपके सामने। An electrical heater of resistance 500 ohm is connected through a main supply for 30 minutes. तो देखिए कितना रेजिस्टेंस है, 500 ओम, मेन सप्लाई पे कनेक्टेड है, कितने देर के लिए, 30 मिनट के लिए। कितने करंट फ्लो कर रहा है, 5 एम्पियर का flows through the filament of the heater. Calculate the heat energy produce. तो भाई जो जो पता है उसको हम लिख लेंगे। तो क्या क्या पता है अपने को, हमको पता है कि रेजिस्टेंस है 500 ओम, ठीक है, टाइम कितना, 30 मिनट। तो 30 मिनट का मतलब कितना हो गया सेकेंड्स में, 30 इंटू सिक्सटी, अट्ठारह सौ सेकेंड, है ना। उसके बाद आई कितना है, 5 एम्पियर, ठीक। आपसे क्या बोल रखा है, calculate the heat energy. तो फॉर्मूला क्या है हमारे पास, heat equal to I square R T. So heat equal to I square, that means 5 square, R कितना 500 और टी कितना 1800। That means heat equal to 5 का स्क्वायर 25, 25 फाइव ज़ा इंटू 18। तो बेसिकली ये बन के आएगा 225 1 2 3 4 5 जीरोस, इतना 2 2 2 5 0 0 0 0 0 जूल्स, है ना। That means इसको मैं अगर मैं लिखूं तो ये ऐसा बनेगा H equal to two point two five into ten to the power seven joules. तो डायरेक्ट क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिक पावर। अब पावर से तो आप समझ रहे होंगे दम, किसमें कितना दम है। जैसे हम बोलते हैं ना कि ये जो मोटर है ये 50 हॉर्स पावर की है और ये 100 हॉर्स पावर की है, तो कौन ज़्यादा पावरफुल हुई, 100 हॉर्स पावर की ज़्यादा पावरफुल हुई। तो पावर एक कॉमन टर्म है, कहीं पर भी यूज़ हो सकता है। अब हम इलेक्ट्रिसिटी में इसको कैसे डिनोट करते हैं, तो देखिए पावर सिंपली ये हो गया कि power is the amount of electrical energy consumed by a device, है ना। तो अगर हम लोग पावर को डिफाइन करें तो क्या बोलेंगे कि electric power, electric power is defined as, electric power is defined as, electric power is defined as the amount of, the amount of electrical energy consumed in a circuit In a circuit per unit time, per unit time. तो हम इस वे में पावर को डिफाइन करते हैं कि power is the amount of electrical energy. क्या? Amount of electrical energy consumed in a circuit per unit time. तो पावर के लिए जो हम बोलते हैं power is work done divided by time taken. और देखो वर्क डन ही एनर्जी है, तो मैं पावर को as a work done divided by time भी लिख सकता हूँ, या फिर मैं पावर को एनर्जी डिवाइडेड बाय टाइम भी लिख सकता हूँ। तो दोनों में से मैं किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकता हूँ, because power जो है, because जो, अ, वर्क डन है वही एनर्जी है, work done is energy, right. तो देखिए power is work done by time taken, और I can say power is energy divided by time. अब देखो जो डिवाइस जितनी ज़्यादा एनर्जी खा रहा है इसका मतलब उसकी पावर भी उतनी ही ज़्यादा होगी। आपने देखा होगा कि एक टू व्हीलर ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है या फिर एक ट्रक ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है, मतलब किसमें तेल ज़्यादा भराना पड़ता है आपको, कौन ज़्यादा माइलेज देता है। अब बाइक में देख लो, बाइक में आप एक लीटर तेल डाल दो तो बाइक जाएगी 50 किलोमीटर के आसपास, 50-55 के आसपास जाती है एक बाइक। वही अगर सेम, अ, अ, आप एक उसमें डाल दो, सेम एक लीटर आप एक फोर व्हीलर में डाल दो तो फोर व्हीलर 13, 14, 20 किलोमीटर तक जाएगी मैक्सिमम। ट्रक में डाल दो तो ट्रक 7-8 किलोमीटर ही जाएगा, है ना। तो क्या होता है कि एनर्जी को कंज्यूम करने का सबका रेट अलग-अलग होता है, इसीलिए हर एक का पावर अलग-अलग होता है। अब जो जितना ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है वो आउटपुट भी उतना करके देता है, राइट। तो अब एक बाइक है, कम तेल लेती है, इसके वजह से काम भी कम करके देती है। एक बाइक दो ही लोगों को लेके जाती है, लेकिन एक कार हो गई वो 4 से 5 लोगों को लेके जाती है, इसके लिए कार ज़्यादा फ्यूल खाती है, है ना। तो पावर is कौन कितना काम करके दे रहा है per unit time. So power is work done by time taken. And दूसरा power is also energy consumed divided by time, क्योंकि जो जितना एनर्जी कंज्यूम करेगा वो वर्क भी उतना ही ज़्यादा करके देगा। तो याद रखना दोनों इंटरलिंक्ड है। एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है इसका मतलब वो वर्क भी ज़्यादा करके देगा, राइट। और अगर किसी को वर्क ज़्यादा कराना है तो एनर्जी उसको ज़्यादा देनी पड़ेगी। So power equal to W by T और power equal to E by T. अब हम क्या कर सकते हैं, हमको एक चीज़ मालूम है कि एनर्जी का एक्सप्रेशन अभी अभी हमने पढ़ा कि एनर्जी is equal to क्या होता है, वी आई टी होता है। अभी अभी जस्ट थोड़ी देर पहले पढ़ा था, पावर एनर्जी क्या होता है, वी आई टी होता है। तो V I T divided by T, तो क्या होगा, यहाँ से टी से टी कैंसिल हो जाएगा। सो पावर का जो एक और एक्सप्रेशन बन के आया that is V into I. What is power? Power is V into I. Power क्या है? Potential and current, potential and current. अब मैं चाहूँ तो यहाँ पर, अ, आई को रिप्लेस कर सकता हूँ, किसको, I equals to, देखिए ज़रा, since I equal to V divided by R. तो यही फॉर्मूला पावर का क्या बन जाएगा, तो आई की जगह पर V divided by are कर दो, that means power equal to V square by R, power equal to V square by R. ठीक है, ये दूसरा फॉर्मूला आ गया। तीसरा फॉर्मूला मैं ये कर सकता हूँ कि ये जो V है, V को रिप्लेस कर देता हूँ, तो V क्या बन जाएगा, V बन जाएगा I R. तो जो पावर है, power will become S, V की जगह पर I R कर देता हूँ मैं, एंड ये I तो है ही, so power equal to I square R. तो ये फॉर्मूला भी हो गया, राइट। तो आपको करना क्या है, हीटिंग इफेक्ट के फॉर्मूले में से टी हटा दो। जैसे आपने हीट का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, जरा याद करो, हीट का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, वी आई टी पढ़ा था ना। हीट का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, वी आई टी पढ़ा था। तो हीट के फॉर्मूले में से टी गायब कर दो तो बचेगा पावर। देखो वी आई टी में से टी गायब कर दो तो वी आई किसका, पावर का। उसी तरीके से आपने, अ, हीट का एक और फॉर्मूला पढ़ा था, जरा याद करो, हीट का V square by R into T, यही पढ़ा था। टी गायब कर दो तो देखो P equal to V square by R बन गया, बस, है ना। तीसरा फॉर्मूला आपने पढ़ा था हीटिंग का, heat is equal to I square R T. तो क्या करना है, टी गायब कर देना है, बचेगा क्या, आई स्क्वायर are. तो देखो power equal to I square R, समझ गए। तो बस this is the electric power. What is the unit of power, power की यूनिट क्या होती है? तो पावर की यूनिट क्या होनी चाहिए, फॉर्मूला देखो, power equal to work done by time taken. So work done, work done होता है जूल्स, टाइम क्या होता है सेकंड, तो जूल पर सेकंड। यूनिट क्या होती है इसकी, जूल पर सेकंड, या फिर आप सिंपली इसको वॉट भी बोल सकते हो। जैसे आपने कभी बल्ब खरीदा होगा मार्केट से तो लिखा होता है इसमें 18 what, 20 what, 25 what, 30 watt, right. So unit क्या होती है, जूल पर सेकेंड या फिर वॉट। कई जगहों पर आपने देखा होगा, न्यूज़ में भी सुना होगा कि एक नया हाइड्रो पावर प्लांट खोला है जिसकी कैपेसिटी, अ, 15 मेगावाट की है, इसकी कैपेसिटी 10 गीगावाट की है, इसकी इतनी किलोवाट की है। तो ये भी ज़रा समझिए, जो बेसिक यूनिट होती है वो वॉट होती है, ठीक है। जब भी कोई बोलता है 1 किलोवाट, ज़रा समझिए, जब भी कोई बोलता है 1 किलोवाट तो समझ जाइए ये जो किलो होता है, किलो, किलो होता है ten to the power three. Kilo किसको बोलते हैं, टेन टू the power three को। तो बस आपको किलो हटा देना है और इसकी जगह क्या लिख देना है, ten to the power three watt. तो 1 किलो वाट कितना होता है, ten to the power three watt. जब भी कोई बोलता है एक मेगावाट, एक मेगावाट, तो 1 मेगावाट क्या होगा, तो मेगा का मतलब होता है ten to the power six, ten to the power six. तो इसका मतलब ये हो जाएगा ten to the power six watt. तो अगर कोई बोलता है कि ये जो पावर प्लांट है ये 15 मेगावाट का है, अगर मान लो किसी ने बोला कि ये पावर प्लांट 15 मेगावाट का है, तो 15 मेगावाट का मतलब क्या हो गया, 15, और मेगा का मतलब कितना होता है, टेन टू the power six, तो 15 into ten to the power six watt का है वो। ओके, सिमिलरली गीगावाट, गीगा वॉट तो गीगा मतलब कितना? गीगा मतलब ten to the power nine this is ten to the power nine ये देख रहे हो पावर थ्री का मल्टीपल है। थ्री थ्री टू ज़ा सिक्स थ्री थ्री ज़ा नाइन गीगा what तो गीगा what का मतलब कितना हो गया यहाँ पर? Ten to the power nine watt है ना? जैसे कोई बोले कि ये जो पावर प्लांट है, ये एट गीगा what की बिजली पैदा कर रहा है। एट गीगा what तो एट गीगा what का मतलब कितना हो गया? एट इंटू गीगा मतलब ten to the power nine तो eight into ten to the power nine watt की ये बिजली प्रोड्यूस कर रहा है। अच्छा गीगा के बाद क्या आता है? आपने सुना होगा टेरा, आपकी, आपने कभी सीडीज में सुना होगा ना ये? Gigabyte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, ये वही है, ये वही चीज़ है। आप बोलते हैं ना एक इतने किलो वाट का है, इतना मेगा सॉरी किलो वाट नहीं, किलोबाइट। सीडी खरीदते वक्त या पेन ड्राइव खरीदते वक्त हम ऐसे तो बात करते हैं कि ये जो फोटो है ये कितने केबी की है? भाई ये फिफ्टीन केबी की है, है ना? केबी के बाद क्या आता है? एमबी, मेगाबाइट। फिर उसके बाद क्या आता है? गीगाबाइट, टेराबाइट। आजकल जो कंप्यूटर है उनकी जो हार्ड ड्राइव है वो टेराबाइट में आती है। एक टीबी का ड्राइव है हमारे पास, दो टीबी का है, तीन टीबी का है, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग। तो टेरा कितना हो गया? तो मुझे बताओ अगला मल्टीपल क्या होगा? Ten to the power three का है ना, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री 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 ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये बन जाएगा ten to the power twelve watt. ठीक है, तो पीछे का बस ये पार्ट हटा देना है। जैसे ये एनर्जी, ये, ये जो था ये पावर था इसलिए वॉट था। ये देखो ये वॉट पीछे क्यों लिखा है, क्योंकि ये पावर था। और ये जो किलो मेगा गीगा ये सब जो है ये कॉमन टर्म है, कहीं पर भी यूज हो सकते हैं। जैसे मान लो वॉट हटा दिया और मैंने ग्राम कर दिया तो क्या बन गया, एक किलोग्राम। एक किलोग्राम मतलब ten to the power three gram. एक मेगाग्राम, मेगाग्राम कितना होगा, ten to the power six gram. एक गीगाग्राम कितना हो जाएगा, ten to the power nine gram. समझ गए? वॉट हटा दो, उसकी जगह मीटर डाल दो, एक किलोमीटर, एक मेगामीटर, एक गीगामीटर, एक terametre. So these are the common terms, right. तो कहीं पर भी अगर आपको गीगा मेगा ये सब दिखाई दे रहा हो तो ये मत सोच लेना कि वो पावर रिप्रेजेंट कर रहा है। No, it is just a common term, correct. अच्छा, एक और चीज समझिए, जैसे हम लोग वजन को मेजर करते हैं, हल्के वजन को हम लोग ग्राम्स में मेजर करते हैं, भारी वजन को केजेस में, और भारी होगा तो कुंटल में, और और भी भारी होगा तो टन्स में। उसी तरीके से अगर वजन, अगर पावर हल्की है, पावर कम है, अगर पावर कम है तो हम लोग यूज करते हैं वॉट. क्या यूज करते हैं? वॉट. अगर पावर कम है तो। अगर पावर ज्यादा है तो हम यूज करते हैं हॉर्स पावर। हम कौन सा टर्म यूज करते हैं? Horse power. तो याद रखिए one horse power is equal to 746 watt. कितना? एक हॉर्स पावर कितना होता है? 746 वॉट. अब एक एग्जांपल से समझो, मेरे घर में एक एयर कंडीशनर लगा हुआ है, मेरे घर में एक एयर कंडीशनर लगा हुआ है एंड उस एयर कंडीशनर के ऊपर लिखा हुआ था 1500 वॉट. क्या लिखा हुआ था उसके ऊपर? 1500 वॉट. क्या है ये 1500 वॉट जो कि उस एसी के ऊपर लिखा है? ऑब्वियसली ये उस एसी का पावर है, ये उस एसी का पावर है 1500 वॉट. और अगर हॉर्स पावर में मैं देखूं तो कितना हो जाएगा? तो आपको नहीं लगता कि ये लगभग लगभग दो हॉर्स पावर के बराबर है?
दो हॉर्स पावर के बराबर है, क्योंकि देखो 746 मतलब आप पकड़ लो साढ़े सात सौ, ठीक है, चार का ही फर्क है। 746 मतलब अप्रोक्सीमेटली साढ़े सात सौ वॉट, साढ़े सात सौ को डबल कितना होता है पंद्रह सौ, तो साढ़े सात सौ वॉट पे एक हॉर्स पावर, तो पंद्रह सौ के आसपास में कितना हो जाएगा दो हॉर्स पावर। तो घर में जो एयर कंडीशनर लगे होते हैं ना वो पंद्रह सौ वॉट के होते हैं, मतलब दो हॉर्स पावर के होते हैं वो, वो इतना इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं, इतने वो पावर के होते हैं। एक लास्ट चीज और है, commercial unit of electrical energy. हमारे घर में जो बिजली का बिल आता है उसका यूनिट क्या होता है, वो क्या रहता है बेसिकली? तो commercial unit of electrical energy, commercial unit of electrical energy. कभी आपने अपनी मम्मी को सुना होगा बोलते हुए कि अरे बाप रे आज तो इस बार तो बिजली का बिल बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि हमने इतना ज़्यादा यूनिट खर्चा किया है, हमारे मीटर में देखो इतना यूनिट दिखा रहा है वो। तो ये जो बोलते हो यूनिट, ये क्या है? ये यूनिट जो हम बोलते हैं ना वन यूनिट, ये वन यूनिट कैसे इसको मेजर किया जाता है? What is one unit? तो याद रखो जो आपके घर में बिजली का बिल आता है वो यूनिट के हिसाब से आता है। जैसे बोलते हैं ना एक यूनिट का छह रुपया है, एक यूनिट का छह रुपया है, आपने कितना यूनिट कंज्यूम किया हंड्रेड, तो आपको कितना बिजली का बिल देना पड़ेगा छह सौ रुपया। तो वो एक यूनिट है। तो ये जो एक यूनिट होता है ये किसके बराबर होता है? तो याद रखना one unit is equal to one kilo watt hour. क्या है one unit? One unit is one kilo watt hour. और ये एक्चुअली चीज क्या है? ये एनर्जी है, याद रखना एनर्जी है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बोला था कि देखो पावर को टाइम से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाता है? एनर्जी बन जाती है। ये देखो, ये फॉर्मूला देखो, वी आई क्या था? पावर था, पावर को टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या बन गया? Energy. V square by R क्या था? पावर था, पावर को टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या बना? एनर्जी। आई स्क्वायर are क्या था? पावर, पावर को टाइम से मल्टीप्लाई किया तो क्या बना? एनर्जी। उसी तरीके से ये जो किलोवाट है ये क्या है? ये पावर है, पावर को टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या बन गया? Energy. So one kilo watt hour is one unit. अब ये वन किलो वाट आवर का मतलब क्या हो गया? तो वन किलो वाट मतलब one into ten to the power three watt into one hour का मतलब कितना हो गया? Three six zero zero second, three six zero zero second. अब इसको एक बार जरा मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, तो थ्री सिक्स जीरो जीरो तो ऐसे ही होएगा, टेन टू the power three का मतलब एक दो तीन watt second. And what is watt second? Joules. What is watt second? Watt second is joule. तो ये जो हम बोलते हैं ना घर में एक यूनिट बिजली का बिल आया है, तो एक यूनिट का मतलब हो गया कि आपने छत्तीस लाख जूल्स की एनर्जी खर्चा की है अब तक, जितने भी अप्लायंसेज है उसको चलाने में, टोटल छत्तीस लाख। अगर आपके घर का बिजली में, अगर आपके घर के जो बिजली का बिल आया है उसमें लिखा हुआ है कि आपने एक यूनिट कंज्यूम किया है, तो बेसिकली आपने छत्तीस लाख जूल्स ऑफ एनर्जी को कंज्यूम किया है। अगर कोई बोले दो यूनिट बिजली का बिल आया, इसका मतलब आपने बहत्तर लाख जूल्स को खर्चा किया है। तीन यूनिट बोले तो ट्रिपल, चार बोले तो चार गुना, समझ गए? तो commercial unit of electric energy क्या होती है? One unit. One unit is what? One kilo watt hour, one kilo watt hour. तो one into ten to the power three watt. जैसे एक एग्जाम्पल के लिए समझो, जस्ट टेक एन एग्जाम्पल।
मान लो आपके घर में एक एयर कंडीशनर लगा हुआ है, मान लो आपके घर में एक एयर कंडीशनर लगा हुआ है, ठीक है। एयर कंडीशनर की पावर लिखी हुई है 1500 वॉट, कितना लिखा है? 1500 वॉट का एयर कंडीशनर है वो, 1500 वॉट का एयर कंडीशनर है। आपने इसको एक घंटे तक चलाया, एक घंटे तक, कितना लिखा है? 1500 वॉट, और आपने उसको एक घंटे तक चलाया। वॉट को हमको क्या करना है? किलो वॉट में चेंज करना है, तो ये क्या बन जाएगा? 1.5 kilo watt into one hour का कितना हो जाएगा? 3600 सेकेंड। तो ये जो कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन आपको पड़ेगा लगभग लगभग कितना? डेढ़ यूनिट का। ये जो कैलकुलेशन पड़ेगा ये डेढ़ यूनिट का। सो 3600 सेकेंड, ओ सॉरी, ये तो आर में रहता है ना, इसको सेकंड में क्यों चेंज करेंगे हम लोग, वो तो जूल्स में चेंज करना होगा तो हमको करना होगा। फिलहाल मैं तो उसके टर्म्स में बात कर रहा हूँ, यूनिट के टर्म्स में। So this is one hour only. तो 1.5 kilo watt into one hour का मतलब कितना हो गया? 1.5 यूनिट। आपके जो मीटर में लिखा हुआ आएगा वो कितना होगा? 1.5 यूनिट, ठीक है, that will be 1.5 unit. अब हो सकता है किसी को समझे, हो सकता है नहीं समझे। तो एक यूनिट का बिजली का बिल अगर दस रुपया है तो 1.5 का कितना आएगा? पंद्रह रुपये बिजली का बिल आएगा। मान लो एक यूनिट अगर दस रुपये का है। अच्छा, अगर कोई जूल्स में पूछे तो क्या करना है? जूल्स में पूछे, जैसे मैंने यहाँ पर तो यूनिट के टर्म्स में बताया ना, आपका घर का जो बिजली का बिल आता है उसमें यूनिट लिखा होता है, उसमें जूल्स थोड़ी लिखा होता है, तो जूल्स कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो 1500 वॉट है तो 1500 वॉट का मतलब इसको तो आपको 1500 ही लिखना है, और एक घंटे को आपको क्या करना है? 3600 सेकेंड कर देना है, है ना। तो 1500 इंटू थ्री सिक्स जीरो जीरो, तो ये बन जाता है five four zero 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 zero, ठीक है। तो कितना हो गया? 54 लैक्स जूल्स। तो अगर आपके, आपने घर का एयर कंडीशनर एक घंटे के लिए चलाया तो आप 54 लाख जूल्स ऑफ एनर्जी को कंज्यूम करते हो, उसकी वजह से आपका बिजली का बिल आता है डेढ़ यूनिट, बिजली का बिल आता है डेढ़ यूनिट, समझ गए। तो अगर यूनिट के टर्म्स में आपको आंसर चाहिए, समझना इसको, अगर यूनिट के टर्म्स में आंसर चाहिए तो पावर को किलोवाट में रखो, पावर को किलोवाट में रखो और टाइम को आर में। पावर को किसमें रखना है? किलोवाट में, एंड टाइम को किसमें रखना है? आर में। और अगर जूल्स के टर्म्स में चाहिए तो पावर को वॉट में रखो, अगर जूल्स के टर्म्स में चाहिए तो पावर को वॉट में रखो और टाइम को सेकंड में रखो, तो आपका आंसर जूल्स में निकल के आएगा। अब अगला सवाल है, an electrical heater of resistance 8 ohm draws 15 ampere from the main supply in 2 hours. Find the rate at which heat is developed in the heater. Find the rate at which heat is developed in the heater. तो क्या मांग रहा है ये आपसे?
क्या ये हीट मांग रहा है आपसे? नहीं, ये हीट नहीं मांग रहा है, ये मांग रहा है आपसे the rate at which heat is developed. ये आपसे मांग रहा है कि the rate at which heat is developed, मतलब वो आपसे पावर पूछ रहा है। तो ध्यान से समझिएगा, ये आपसे पावर पूछ रहा है, क्योंकि अगर हीट पूछ रहा होता तो सीधा बोल देता find the heat develop in the two hour, लेकिन बोल रहा है find the rate at which the heat is developed in the heat, the rate at which heat. तो ये जो टर्म लिखा है ना rate at which heat, actually ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है पावर। तो आपसे पावर पूछ रहा है, they are asking you power. तो क्या क्या पता है यहाँ पर, रेजिस्टेंस है एट ओम, करंट है फिफ्टीन एम्पियर, है ना, और टाइम कितना, टू आवर, टाइम है टू आवर। तो भाई पावर क्या है, what is the formula for power? So power का फॉर्मूला I और आर के टर्म्स में क्या है, आई स्क्वायर आर, है ना, power equal to I square R. So the power is equal to I square, मतलब फिफ्टीन का स्क्वायर इंटू are की जगह पर आ जाएगा eight, fifteen square into eight, that means this will become one eight zero zero watt, one eight zero zero watt. तो पावर है वन एट जीरो जीरो what. अच्छा, अगर पूछा होता फाइंड द हीट, पूछा है रेट ऑफ हीट, लेकिन अगर पूछा होता फाइंड द हीट, तब फॉर्मूला क्या हो जाता, heat equal to I square R T, तो टी मल्टीप्लाई हो जाता है ना। तो इन that case heat क्या बन के आता, देखो अठारह सौ तो वैसे ही आना था, इंटू इसमें टू आवर्स मल्टीप्लाई हो जाते, टू आवर्स मतलब seven two zero zero seconds multiply हो जाते, तो जो भी आंसर आता वो आता in joules. That answer would have come in the form of joules. Clear? एक और सवाल देख लेते हैं। अब ये देखिए अगला क्वेश्चन है, an electrical iron has a rating of seven fifty watt two twenty volt. अच्छा, यूनिट देख कर पहचानो क्या है ये यहाँ पर। तो ये जो बोल रखा है सेवन फिफ्टी वॉट, ये क्या है, पावर है सेवन फिफ्टी वॉट, एंड वोल्टेज कितना, टू ट्वेंटी वोल्ट। तो सबसे पहला आपको पूछ रखा है calculate current passing through it, तो करंट कितना पास करेगा। तो भाई करंट के लिए पावर एंड वोल्टेज का क्या रिलेशन है, so power equal to V I, याद है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, I equal to P divided by V, है ना, which implies I equals to seven fifty divided by two twenty. तो seven fifty divided by two twenty, that means I is equal to three point four ampere. I कितना निकल के आएगा, थ्री पॉइंट फोर एम्पियर, है ना, क्योंकि जो हमको दिया था वो पावर एंड वोल्टेज के टर्म्स में दिया था ना, तो वही फॉर्मूला लगाएँगे। सेकंड थिंग आपसे क्या पूछ रखा है, कि its resistance when it's when in use. अच्छा, रेजिस्टेंस का क्या फॉर्मूला होता है? रेजिस्टेंस का रिलेशन क्या है वी एंड आई के टर्म्स में? आपको मालूम होगा resistance equal to V divide by I, है ना। या फिर मैं ये बोल सकता हूँ कि V equal to I R, Ohm's law पढ़ा था, V equal to I into R, Ohm's law पढ़ा था ना। सो इस हिसाब से आई क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा V divided by R, which implies, नहीं एक सेकेंड, क्या निकालना है हमको, हमको रेजिस्टेंस निकालना है, सॉरी। तो आर इधर आ जाएगा, ये लीजिए आर इधर आ जाएगा एंड I इधर आ जाएगा, है ना। तो ये बन जाएगा R equal to V, V कितना 220 डिवाइडेड बाय करंट कितना है 3.4 आया। तो सॉल्व करने के बाद ये जो वैल्यू आपको देगा that will be R equal to 64.7 ohm, R equal to 64.7 ohm. So this will be the resistance. अब ये देखिए, ये अगला क्वेश्चन है। A household uses following electric appliances, refrigerator for of 400 watt for 10 hours each day, 2 fans of 80 watt for 12 hours each day, 6 bulb of 18 watt for 6 hours each day. Calculate electric bill for June if cost per unit is rupees 3. तो हमको बिजली का बिल कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? हमको मालूम है कि एक यूनिट जो होता है, एक यूनिट, एक यूनिट होता है 1 किलो वाट आवर। कितना होता है? 1 किलो वाट आवर, राइट। अब उसी एक यूनिट का कितना है? 3 रुपया, रुपीज 3 पर यूनिट, है ना। तो चलिए एक एक करके कैलकुलेट करते हैं। नंबर 1, मैं फ्रिज की बात कर रहा हूं यहाँ पर, रेफ्रिजरेटर। तो रेफ्रिजरेटर की वजह से कितना आएगा? तो रेफ्रिजरेटर का पावर कितना है? 400 वॉट, है ना। इसको किस में चेंज करना होगा? किलो वाट में। तो किलो वाट में चेंज करने के लिए क्या करूंगा मैं? डिवाइडेड बाय 1000 करूंगा, जिसकी वजह से ये जो वॉट है ये कन्वर्ट होकर के किस में हो जाएगा चेंज? किलो वाट में हो जाएगा। So this will become 0.4 kilo watt. और कितने घंटे के लिए चल रहा है ये? 10 घंटे के लिए चल रहा है, तो इंटू 10 कर देंगे, है ना, इंटू 10 कर देंगे। और जून, जून में कितने दिन होते हैं? 30 दिन। तो एक काम करते हैं, 30 दिन को लास्ट में मल्टीप्लाई करेंगे, ये पर डे का निकाल लेते हैं। तो पर डे का 4 यूनिट आ रहा है फ्रिज की वजह से, ठीक है, per day 4 unit per day. दूसरा फैन, ये जो 2 फैन है इनकी वजह से कितना आ रहा है? अब ये 2 फैन है 80 वॉट के हैं, है ना, मतलब हर एक 80 वॉट का है। तो 80 वॉट मतलब दो कितना हो जाएगा? 2 इंटू एटी। अब ये वॉट में है तो किलो वाट में करने के लिए इसको 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। अब ये किलो वाट में आ गया, है ना, तो ये वैल्यू कितनी रखेगा? देखो एक जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन बाई हंड्रेड है ना, ये कितना बन जाएगा? Sixteen divided by one zero zero kilo watt into ten करना होगा, इंटू टेन नहीं टेन नहीं सॉरी ट्वेल्व करना पड़ेगा, ये इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा क्योंकि बारह घंटे चल रहा है ना। ये देखो क्या बोल रखा है, twelve hours each day into twelve, तो ये जो वैल्यू रखेगा zero point one six into twelve, तो zero point one six into twelve, one point nine two, one point nine two unit per day. कितना बन रहा है ये, one point nine two unit per day. Okay, अब तीसरा सिक्स बल्ब, सिक्स बल्ब अठारह वॉट के हैं, तो छः बल्ब हैं अठारह वॉट के हैं, डिवाइडेड बाय थाउजेंड करेंगे तो किलो वॉट में आ जाएगा, तो ये कितना वैल्यू बनेगा, one zero eight divided by thousand, है ना, इंटू ये कितने घंटे चल रहा है, दिन में छः घंटे इंटू छः, तो ये बन जाता है zero point one zero eight into six, that will become zero point six four eight unit per day. Okay, तो एक बात याद रखना कि ये जो फर्स्ट टर्म है ये किलो वाट में है और ये जो सेकंड टर्म है ये आर में है, क्योंकि kilo watt hour, kilo watt hour ये यूनिट होता है, इसलिए देखो हर बार मैंने पहले वाले को किलो वाट में ले रखा है, दूसरे को आर में, पहले वाले को किलो वाट, दूसरे वाले को आर में। गलती से ऐसा मत कर देना कि सेकंड वाले को आप मिनट में ले लो या सेकंड में ले लो, नहीं। अगर एनर्जी पूछी जाए तो पावर को आप वॉट में लीजिए एंड टाइम को सेकंड में लीजिए, अगर एनर्जी पूछी जाए। लेकिन अगर यूनिट पूछा जाए कि एक यूनिट या कमर्शियल यूनिट बोलें उसको, तो पावर किलो वाट में होना चाहिए और टाइम आवर्स में होना चाहिए, है ना। तो अब इन तीनों को एडअप कर देते हैं, तो इन तीनों की वजह से per day due to all, due to all appliances, इन पूरे अप्लायंसेस की वजह से पर डे कितना यूनिट बन रहा है, तो four plus one point nine two plus zero point six four eight, है ना, इन तीनों को ऐड कर देंगे, that will become six point five six eight unit per day बन रहा है तीनों की वजह से, है ना, तीनों की वजह से। तो अब ये कौन सा महीना चल रहा है, जून। क्या बोल रखा है उन्होंने, calculate electricity bill for June. June का पूछ रखा है ना, जून। तो जून में कितने दिन होते हैं भाई, तो जून में होते हैं तीस दिन, ठीक है। तो यूनिट फॉर जून, जून में कितना यूनिट आएगा, तो six point five six eight into thirty, Six point five six eight into thirty, जो कि लगभग रहेगा one ninety seven point zero four eight unit, है ना। तो इस हिसाब से जो बिल बन करके आएगा, अब देखो इस हिसाब से जो बिल बन के आएगा, बिल फॉर जून, तो जून के लिए जो बिल बन के आएगा that will be, that will be one ninety seven point zero four eight into three into three, that is five ninety one point twelve, five ninety one point twelve rupees. So this is the bill, this is the bill. तो क्या किया हमने, हर एक अप्लायंसेस का अपना अपना यूनिट कैलकुलेट किया पर डे कि रेफ्रिजरेटर की वजह से चार यूनिट पर डे आ रहा है, फैन की वजह से 1.92, बल्ब की वजह से 0.648, तो तीनों को ऐड किया तो एक दिन में 6.568 यूनिट बन रहा है। तो उस हिसाब से जून के महीने में कितना बनेगा, इंटू थर्टी कर लेंगे। अब तो टोटल कितना यूनिट आया, 197.048। अब एक यूनिट का तीन रुपया है, तो तीनों का मिला के कितना हो गया, मतलब हाँ, तो कितना हो गया ये 591.12। तो तीनों अप्लायंसेस की वजह से 591.12 रुपीज़ का बिजली का बिल आ रहा है।